नमस्कार दोस्तों, ईश्वर द्वारा रचित छोटे छोटे जो कीट पतंगे हैं, वह पारिस्थितिकीय तंत्र में अपनी अहम भूमिका निभाते हैं। विश्व की कृषि भी इन्हीं कीट पतंगों पर निर्भर है। विश्व में एक ही ऐसा कीट है जिसका भोजन मनुष्य अपने उपयोग में लेता है और यह कीट है Madhumakkhi. Madhumakkhi के शहद में सभी प्रकार के पौष्टिक तत्व विद्यमान हैं। Madhumakkhi में बहुत सी प्रजातियां हैं, लेकिन सभी प्रजातियां शहद नहीं बनाती। केवल पांच ऐसी प्रजाति है जो शहद का निर्माण करती है। सबसे पॉपुलर प्रजाति की जो Madhumakkhi है वह Apis mellifera है। Madhumakkhi फूलों से रस लेती है और बदले में उसे परागकण देती है। ये तो ऐसी बात हुई ना जैसे हम किसी होटल में भोजन करें और बदले में उसे टिप दें। वैसे ही Madhumakkhi फूलों के रस के बदले फूलों को बेशकीमती परागकण टिप के रूप में देती है। यह ऐसी कीट है जो किसी भी तरह की रोगजनक वायरस या बैक्टीरिया नहीं छोड़ती। ऐसा आपने कभी भी नहीं सुना होगा कि Madhumakkhi की वजह से कोई बीमारी फैली हो। वैज्ञानिकों ने अपने नई खोज में पाया कि जो मधुमक्खियां ग्रामीण क्षेत्र से संबंधित रखती है उन्हें फूलों के रस के लिए काफ़ी मेहनत करनी पड़ती है, बहुत दूर दूर तक फूलों के रस के लिए जाना पड़ता है। जबकि शहरी क्षेत्र की जो मधुमक्खियां होती है उन्हें फूलों के रस के लिए ज़्यादा दूर तक जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती, क्योंकि शहरी क्षेत्र में फूलों के जो बगीचे हैं वो जगह जगह पर मिल जाते हैं, जहाँ पर रंग बिरंगे फूल खिले रहते हैं और यही फूलों के बगीचे मधुमक्खियों के लिए हॉटस्पॉट होते हैं। Madhumakkhi के छत्ते में तीन प्रकार की मधुमक्खियाँ पाई जाती है, नर Madhumakkhi, मादा Madhumakkhi और श्रमिक Madhumakkhi. मादा Madhumakkhi को रानी Madhumakkhi भी कहते हैं और नर Madhumakkhi को drone. Drone जो है वो आकार में थोड़ा सा बड़ा होता है, जबकि रानी Madhumakkhi आकार में थोड़ी सी पतली होती है और लंबी होती है, और वर्कर जो है यानी श्रमिक Madhumakkhi वो आकार में छोटी होती है। नर Madhumakkhi है उसका काम केवल रानी Madhumakkhi को गर्भधारण करवाना है। गर्भधारण करने के बाद नर Madhumakkhi मर जाती है। रानी Madhumakkhi अपनी संतति अपने अनुसार देती है, उसके कंट्रोल में होता है कि वो किस तरीके की ऑफस्प्रिंग दे। अगर उसे मेल को जन्म देना है तो वो एक को फर्टाइल नॉन फर्टाइल होने देती है, उसे फर्टिलाइज नहीं करती। जबकि अगर उसे फीमेल को जन्म देना है तो वो उस अंडे को फर्टिलाइजेशन कर देती है। आगे जाके वो फीमेल जो है वो रानी Madhumakkhi और वर्कर्स में बदल जाते हैं। रानी Madhumakkhi जो है उसे वर्कर्स जो है वो हमेशा रॉयल जेली खिलाते हैं। पहले रॉयल जेली सभी अंडों को और लार्वा को खिलाई जाती है, लेकिन केवल रानी Madhumakkhi को आखिरी तक रॉयल जेली खिलाकर बड़ा किया जाता है।
अगर रानी मधुमक्खी मर जाए तो वर्कर्स जो है वो बिना किसी नर के अपने आप अंडे दे देती है, लेकिन उन अंडों में से केवल नर ही पैदा होते हैं, यानी drone. मधुमक्खी दो प्रकार के डांस करती है अपने भोजन का पता कर बताने के लिए। अगर मधुमक्खी छत्ते के आसपास गोल गोल घूमे तो इसका मतलब ये होता है कि भोजन उस आसपास ही है। जब एक मधुमक्खी भोजन लेकर के अपने छत्ते तक पहुंचती है तो वह दूसरी मधुमक्खियों को बता देती है कि भोजन कितनी दूरी पर है। इसी तरीके से दूसरा जो डांस है वो waggle dance कहलाता है। इसमें मधुमक्खी जो है वह छत्ते के आसपास गोल घूमती है और फिर बीच में से एक लाइन बनाती है। लाइन जितनी छोटी होगी खाना उतना ही नज़दीक होगा, लाइन जितनी बड़ी होगी खाना उतना ही दूर होगा। ब्रिटेन और स्पेन के वैज्ञानिकों ने एक नई खोज की है। उन्होंने मधुमक्खी की एक ऐसी प्रजाति खोजी है जो अपना गणितीय दिमाग लगाकर फूलों जैसा दिखने वाला थ्री डी छत्ता बनाती है। इस मधुमक्खी का नाम है tetragonula मधुमक्खी। ये मधुमक्खी के डंक नहीं होते। ये चार प्रकार के छत्ते बनाती है। पहला जो है वो spiral, दूसरा बुल के आँख के अनुसार, तीसरा जो है वो double spiral और चौथा जो है वो मल्टी स्टोरी बिल्डिंग की तरह ये बनाती है। मल्टी स्टोरी बिल्डिंग में साइड की तरफ छत की तरह उसे आकार देती है।
अब हमारे सामने प्रश्न ये आ रहा है कि आखिर मधुमक्खियों की जो संख्या है वो कम क्यों हो रही है या वो गायब क्यों हो रही है। बहुत सारे कारण हैं, जिनमें एक कारण ये है कि मोबाइल टावर रेडिएशन, जगह जगह पे जो मोबाइल टावर लगे हुए हैं उसके रेडिएशन से भी इनकी संख्या में असर दिखाई दे रहा है। वैसे तो मधुमक्खियाँ सामाजिक प्राणी है, समूह में रहना पसंद करती है, लेकिन फूलों के रस के लिए उसे कई बार अकेले रहना होता है। तो ऐसे समय जब लौटते समय वो अपना रास्ता भूल जाती है, क्योंकि मोबाइल टावर की रेडिएशन से उसे अपने रास्ते का पता नहीं चलता और फिर वो अलग थलग पड़ जाती है और उसका फिर सरवाइव करना मुश्किल हो जाता है और वो मर जाती है। दूसरा कारण ये हो सकता है कि हम बहुत अधिक मात्रा में कीटनाशक का उपयोग करते हैं, तो अधिक कीटनाशक का उपयोग करने से फूलों का जो खुशबू है वो नहीं आ पाती उन्हें, इसलिए उनके भोजन में कमी हो जाती है। तीसरा कारण है क्लाइमेट चेंज यानी जलवायु परिवर्तन। बहुत अधिक गर्मी और बहुत अधिक सर्दी भी इनके लिए हानिकारक होती है, क्योंकि मधुमक्खी के छत्ते के लिए उन्हें 33 डिग्री टेम्परेचर मेंटेन करके रखना होता है। अब इसके लिए हमें क्या करना चाहिए जिससे मधुमक्खी की संख्या बढ़े? उसके लिए हमें जगह-जगह पर फुलवारी लगानी चाहिए, अलग-अलग विभिन्न प्रकार के फूल वाले पौधे लगाने चाहिए जिससे कीट उसकी तरफ आकर्षित हो। ये थी जानकारी मधुमक्खी से संबंधित। अगले वीडियो में हम नए विषय के साथ आएंगे, तब तक के लिए नमस्कार। हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें और अपने कमेंट्स कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर लिखें। धन्यवाद।